फ्रेंड्स गूड इवनिंग आप सभी का हमारे यूटूब के चैनल में सौगत एक बार फिर से स्टेशन संट प्लेसेज में जो वीडियो लेकर आया हूँ वो फरदान देल्वे स्टेशन का लेकर आया हूँ और जैसा आप लोगों को पता है कि फरदान देल्वे स्टेशन लखीमपूर और गोला के बीच में पढ़ता है लखीमपूर से जिसकी दूरी लगबग 13 किलोमीटर और गोला से लगबग 22-23 किलोमीटर के करीब में है और यह जो ट्रैक जा रहा है यह लखीमपूर की तरफ जा रहा है और यह जो ट्रैक जा रहा है गोला गोकरनात की आया था, उसके मुकाबले आज कितना काम हो गया है, वो दिखाने आया था, तो friends देख सकते हैं, अभी यहाँ पर cemented boundary wall नहीं लगाई गई है, और pillars लगा दिये गए है, और जो मैं आपको view दिखाऊंगा, वो platform number 2 की तरफ से दिखाऊंगा, तो चलिए friends, platform number 2 की तरफ, यहाँ स से देखिएगा, यह platform number 2 का आखरी सिरा है, जो की गोला की तरफ जा रहा है, finishing की कमी है, और pillars खड़े कर दिये गए है, और यहाँ पर cemented boundary wall जा लगा दी गई है, खाली इतना सा हिस्सा बचा है, और first भी बना दी गई है, यहाँ तक देख सकते हैं, और सामने जो pillars बचे हुए pillars तो खड़े हुए हैं, लेकिन cemented boundary wall नहीं लगाई गई है, वो हिस्सा, और दर साइड में देख रहे हैं, वो toilets बनना है, प्रसादन घर, देखिए friends, यह platform number 2 का board, sign board, electric poles लगा दिये गए हैं, रोश्नी के लिए, अब देख सकते हैं, एक चीज की कमी और भी है, signal इस समय नही है, तो friends, यहाँ से देखिएगा, पूरी तरह से boundary wall लगा दी गए हैं, platform number 2 पर, और जो platform number 1 पर है, आधे platform या दो तीहाई आप कहे लिए, प्लेटफॉर्म पर boundary wall लगे हुए हैं, cemented boundary wall, बाकी पर नहीं लगा है, और station पर भी रोश्नी की अच्छी वियस्था होगी, क्योंकि electric poles जगा जगा लगे हैं, और उसमें LED lights भी लगे हुई है, friends, station पर अभी एक चीच की कमी है, कि जो तीन शेड है, उसके angle ही लगाए गए हैं, अभी पूरी तरह से angle fit नहीं किये गए हैं, आपको करीब से दिखाते हैं, friends, मैं चाहता तो मैं उधर से भी वीडियो बना कर, ला पिस पर camera पर नहीं पढ़ लगी है, और सब कुछ clear दिख रहा है, और सामने देख सकते हैं, building है, official building, और ये के, नल की भी वियस्था हो गई है, पानी की, और ये सामने नई building देखा, आपने, टीन शेड की कमी है, बस, देख सकते हैं, अप, एंगल नहीं लगाए गए हैं, और टीन शेड भी नहीं, control panel का जितना भी काम है, technical work, वो सब complete है, relay room, battery room, और, जो signal से related, सारे काम ओके हैं, और इस समय सिगनल जल नहीं रहे हैं, वनना मैं आपको दिखाता, यहां से प्रेगा, फ्रेंड्स, चलिए फ्रेंड्स, प्रेकपाउन नंबर एक की तर्फ चलते हैं, यह के ट्रेक की पुताई का काम चलना है, सफेद, लाल, सफेद, यह control panel लो, और यह के ब्रॉडगेट से related, सब material, बाहर का नजारा, नई बिलिडिंग के बाहर का नजारा, चलिए पुरानी बिलिडिंग के तर्फ चलते हैं, यह टिकट गर है, टिकट काउंटर, तो फ्रेंड्स, इस टेशन पर फिनिशिंग की कमी है, और साव सफाई की भी कमी है, बाकी सब कुछ होके है, ट्रेक वगरा, सिगनल वगरा, हलांकि सिगनल अभी जल नहीं रहे है, व पुरानी बिलिडिंग, रेलवे स्टेशन की, और यह यहां से नजारा, तो फ्रेंड्स, यह था फर्दान रेलवे स्टेशन से, आज तक का फुल अपडेट, उम्मीद करता हूं, आप लोगों को आज का यह फर्दान रेलवे स्टेशन से अपडेट पसंद आया होगा, ला तब तक क्लिए फ्रेंड्स, आलवीदा, वीडियो रेखने क्लिए बहुत बहुत दन्यवाद,